Hello student, welcome back on online ते आरिये और मैं हूँ रूपा शुन्मा So student as you know कि आपका S.A.C. C.H.S.L का एक्जाम चल रहा है और आज का यानि कि 2nd of July का जो आपका एनालिसिस है पूरा दिन का वो हम लोग आज लेके आए है See एक चीज़ हम लोगोंने नोटिस की है कि जो कल का आपका एक्जाम था उस एक्जाम में और आज की एक्जाम में कुछ खास वेरियेशन नहीं देखने को मिला है और वो सब वही टॉपिक्स पूछे गए हैं जो कल पूछे गए थे देखेंगे कि कौन कौन से टॉपिक्स है जो अपना नया दिखाई दिया है उससे पहले दिखो आप एससी चल रहा है एक्जाम आपको प्रैक्टिस के लिए आपको मौक टेस्ट चाहिए है राइट तो आपको एक ओफर दिया जा रहा है जिसमें कि आपको एससी के साड़े तीन सोड जो टेस्ट है आपके उसे एक ठीच महें में मिल रहे है चलिए इसी के साथ स्विर्श शुरू करते हैं 2nd of July का analysis है यह SSE का तो देखते हैं आज पूरा आपका एक बार pattern देखो आपको पता है कि चार sections आपसे पूछे जाते हैं इसमें आपका General Intelligence और आपका General Awareness Quantitative Aptitude और English Comprehension यह चार subject आपके पूछे जाते हैं 25-25 question each subject आपसे पूछा गया है एक question आपका 2 mark का है 2 marks की है तो टोटल आपका देखा जाए तो एक section 50 marks से हो गया negative marking आपकी half है यानि की 0.50 So let's see आप good attempts की बात करें हम कि एक particular section में आपने अगर कितना attempt किया है So it is a good attempt So कल हम लोग बात करें थे तो कुछ 19-20 question आपके ऐसे थे जो reasoning में आप attempt कर सकते थे But देखो आप आज भी कल भी हम लोगों ने रेखा था कि English और आपका जो reasoning का section है वो जादा doable है, easy level आया है, थोड़ा easy to moderate आप जादा से जादा यान score कर सकते थे तो 20-21 मैं मान के चल रही हूँ कि इतना आपका good attempt है और students से भी अगर हम देखें, उनसे भी जब सुन के पूरा अगर average निकाले तो 20-21 आपका reasoning का एक good score, good attempt आपका माना गया है English comprehension में भी एक बार फिर देख लेते हैं कि 18-20 के करीब आप question attempt कर सकते थे हैना general awareness as it is moderate और quantitative aptitude, moderate level देखा गया आज भी 15-17 और इसमें भी 15-18 के करीब जो अगर आप attempt करके आए हो तो it is a good attempt अगर overall exam की बात करें तो 68-75 अगर question आप करके आए हो तो आप बहुत ही safe zone में हो आप बहुत अच्छा करके आए हो है ना तो tension लेने वाली कोई बात नहीं है इसके साथ अब एक बार sectional देख लेते हैं तो कल की तरह आज भी quantitative aptitude सबसे पहले देखेंगे हैं हम लोग कल देखो ratio का question बुचा गया था आज ratio के question analysis में नहीं मिले हैं कई भी तो students ले किसी ने बताया नहीं है कि ratio का वोई question पूछा गया है simplification से भी आपके एक से दो question पूछे गया है time and work में आपका एक question मिला है speed and distance का भी आपका एक question है simple interest और compound interest की बात करें तो वाई एक से दो question आपका पूछा गया है profit and loss आपका एक से दो question पूछी गया है algebra से तीन question आप से पूछे गया है trigonometry का देखो दो से तीन वेटेज रहा है कल की तरह ही mensuration से आप से तीन question पूछे गया है student का गया है कि mensuration के questions थे ज़्यादा थे so आपके तीन question है समाना गया level भी इनका moderate रहा है देखो topic कौन कौन से moderate easy to moderate आ रहा है ये तीन topic आपके easy में चले गया एक profit and loss वाला easy में चला गया दूस्का एक चीज़ है आपका easy to moderate देखो speed and distance of percentage वाली कहानी हो गई आपकी तो ये ये पूरा easy to moderate रहा है मतलब थोड़ा आपको लगेगा कि काल्कुलेटिव है students का कहना है कि थोड़ा सा कैल्कुलेटिव रहे कुछ topics तो आप एक बार यहां देखो जो जो topics आपको दिख रहा है कि easy to moderate है वो आप ज्यादा प्रेक्टिस कर लो DI आपकी आई है है तो DI में आप अच्छे से प्रेक्टिस करो ताकि आपका जो upcoming exam में कर गिसी का अनालोगी और बन आउट और सीरीज यह topic as it is कल की तरह है आज अनालोगी 2-3 और बन आउट भी 2-3 question आप ने देखा होगा मौक टैस सीरीज में भी हम अनालोगी और बन आउट की वेटेज यही रखते हैं विकस प्रीवियर्स यहर में भी देखा गया है कि दो से तीन question इन दोनोग topic से पूछे ही जाते हैं इंडिविज्वली सीरीज के दो question देखे गए statement and conclusion का भी एक question आया था कल की तरह paper folding, coding decoding, mathematical operations, counting figures, blood relation और mirror image, दूसरा when diagram की दो question आप से पूछे गया है और slog भी देखा गया है ना, so यह आपका यहाँ पर इसका जो level दख़ा है mathematical operation was easy one, ठीक है so यह overall देखो तो आप easy to moderate कह सकते हो लेकिन मैं तो यही काऊंगे कि reasoning का section आपका easy था आप अच्छे attempt करके आ सकते थे यही कुछ section आपका सोखा है थोड़ा सा भी easy आ रहा है वहाँ आप अपना score बढ़ा सकते हो आप patiencefully attempt करो questions को देखो हैना अपना mental state एकदम calm down करके paper को attempt करो दूसरी चीज English language की बात करो तो English में मैं कहूंगे कि topics ऐसे हैना आपके fill in the blanks दो आए है आज fill in the blanks की हमने class भी की दिये है हैना sentence improvement की बात करें तो sentence improvement भी मैंने एक बारी कराया था आपको तो वही तीन से चार्स sentence आपको दिये गए होते हैं उन्हें आपको arrange करना होते है synonym आपसे पूछे गए हैं, antonym आपसे पूछे गए हैं, idiom and phrases आपसे पूछे गए हैं, phrase substitution यह सारे topics वही ऑल्मोस कल के जो topics थे आपके वही सारे topics हैं और level भी कल के जैसा ही डाय है easy कहूंगी मैं, because भाई है कि English language में भी ऐसा ऐसा कुछ नहीं था कि आप attempt नहीं कर सकते थे, but इस्टिल कुछ sections है जैसे arrangement पे आपको problem होती है, तो student का कहना है कि थोड़ा सा time लग रहा था, यह improvement की बात करें, sentence improvement में भी students को थोड़ा problem होती है, so इस तरह से देखो, तो easy to moderate आपक English language का section है, अगला section हम देखे general awareness का, तो देखो current आपके दो से तीन question थे, chemistry की बात करो तो इन से चार question देखे गए, easy to moderate level का था, कुछ easy थे, तो कुछ moderate level के थे, physics से भी आपके तीन तो at least question पूछे ही गए है, easy, और quality, आपका देखो दो question, biology का तीन से चार question, वो के नाथर का एक question आया है, computer से भी दो question पूछे गए, दो around two questions पूछे गए, student ने बता है कि computer से भी कुछ questions पूछे गए थे, history की बात के लिए तो दो से तीन question आपके पूछे गए है, geography से दो से तीन question आपके पूछे गए है, so overall यह जो level आपका रहा, that was the moderate one, यहाँ पे आप कितना around 15 to 18 आप student क कहना है, attempt करके आए है, so यह आपका देखो, analysis हम डेली का डेली करेंगे, but what is the benefit of this analysis, so that जो student आने वाली shift में exam देने वाले है, वो mentally prepare हो सके, कि exactly exam का क्या pattern है, किस तरह से design करी चारी है, चीज़े, क्या variations हा रहे है, day to day, है ना, यह सब कुछ इन चीज़े आपको फाइदा मिलने इन से, दूसरी चीज़ यह जो general awareness वाला section है, इसके questions हम 40 questions आपको daily के daily provide कर आ रहे हैं, यह तो आपका RRB NTPC के लिए है, जो आपका 40 questions का निकाल रहे हैं हम लोग PDF, और दूसरी चीज़ हम लोग daily discuss करेंगे, SSC का जो अभी यह जो exam जिसके हम analysis कर रहे है, SSC, CHSL की, इसके जो daily question पूछे जाते हैं, general awareness के, वो पूरा question, पूरा shift का, सारे shift का निकाल के, हम लोग अगले दिन आपको provide कराएंगे PDF, right, so बिल्कुल वो question भी आप देखो, आज भी मैने discuss किया था, तो जो जो student ने वो session भी देखा है, उन्हें पता होगा, कि क्या benefit होने वाला है, general awareness के question से, so if you also want to know that exactly what you are going to gain with that PDF or the video, so जाकि वो video देखो कि कौन कौन सी चीजे हैं, जो मैने आपको बताई हैं, right, इसके बाद में देखो, आपका mathematics का student बोलते हैं, कि हमारी math कम जोर है, या फिर हम लोग के concept better clear नहीं होते, so आप Sanjay sir का course ले सकते हो, SSE का course है, फिर इसके लिए enroll करा सकते हो, so एको 8 years plus का experience है, so do join this course है और benefit low, so इसी के साथ student session को bind up करते हैं, and आने वाली shift में जिन students का exam है, उनके लिए all the best, और इसी तरीके के analysis को जानने के लिए, समझने के लिए, जोडे रहे हैं हमारे साथ, stay tuned, and yes, please do not forget to like and share this session, because ये बहुत ही peak time है SSE का, so हर student के पास में analysis पहुंचनी चाहिए, है ना, so इसी के साथ में, all the best students, stay tuned, thank you